एक सेहत मन्द बॉडी से बनता है एक सेहत मन्द माइंड और एक सेहत मन्द माइंड से बनता है एक सेहत मन्द समाज सेहत मन्द रहना काफी जरूरी होता है क्योंकि अगर आप सेहत मन्द है तभी आप दूसरी चीजों को इंजॉय कर पाएंगे लेकिन अगर आप सिहत मंद ही नहीं हैं तो आपके लिए दूसरी चीज़े बेकार है सिहत मंद रहने के लिए एक बिल्कुल फ्री नुस्खा है कि आप मौर्निंग में ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए सो आज के इस वीडियो में मैं आपको मौर्निंग में बासी मूँ पानी पीने के क्या-क्या फायदे हैं ये बताने वाला हूँ जिससे आपको मोटिवेशन मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं विशेले तत्व यानि टॉक्सिक अलिमेंट्स को बाहर करता है रात में आपका शरीर खुद की मरम्मत करता है और शरीर के सभी टॉक्सिक सब्स्टेंसेस को बाहर निकालता है भरपूर मातरा में पानी पीने से शरीर में मौजुद हानी कारक और टॉक्सिक एलिमेंट्स पसीने और यूरीन के द्वारा बाहर निकल जाते हैं जिससे वाइरस से बचाव होता है बीमार या नहीं होती सुभा के वक्त खाली पेट पानी पीने से शरीर की बेहतरीन सफाई होती है बेनिफिट नमबर टू मेटाबॉलिस्म को बढ़ाता है खाली पेट पानी पीने से आपका मेटाबॉलिक रेट कम से कम 24% तक बढ़ सकता है और metabolic rate के बढ़ने का मतलब होता है आपके digestive system का improve होना और अगर आपका digestive system improve हो जाएगा तो आपका खाना जलदी से और अच्छी तरीके से हजन होता है Benefit No.3 Kidney stone और bladder infection से बचाता है जागने के तुरंत बाद पानी पीना गुर्दे की पत्री और bladder infection को रोखने के लिए बहुत important होता है ये एक fact है कि खाली पेट पानी पीना acid को पतला करता है वो acid जिससे गुर्दे में पत्री बनती है जितना ज्यादा आप पानी पीते हैं उतना ही आप toxic substances के कारण होने वाले अलग लग तरह के bladder infection से safe रहते हैं Benefit No.4 पेट से जुड़ी ही problems को दूर करता है सुभे उठकर खाली पेट पानी पीने से पेट की सारी problems खत्म हो जाती है इससे कब्ज में राहत मिलती है आपों में जमाव मल निकलने में आसानी होती है जिससे पेट पूरी तरीके से साफ हो जाता है और भूख भी खुलती है Benefit No.5 तनाव यानि stress से राहत देता है सुभे खाली पेट और दिन भर पानी पीते रहने से stress नहीं होता है और मालसी problem से भी ठीक हो जाती है जब आप सोकर उठते हैं तो दिमाग शान्त होता है ऐसे समय पानी पीना दिमाग को oxygen प्रोवाइट करता है और उसे तरोताजा बनाए रखता है जिससे दिमाग active रहता है Benefit No.6 वसन को कम करने में आपकी help करता है सुबह के वक्त एकड़म ठंडा पानी पीने से आपका metabolism 24% तक बढ़ जाता है जिससे वजन आसानी से कम होता है वहीं अगर आप गरम पानी पीते हैं तो इससे भी extra चरबी कम होती है और आपका वजन कम हो जाता है Benefit No.7 यूरीन से जुड़ी हुई problems को दूर करता है सुबह खाली पेट पिया जाने वाला पानी रात भर शरीर में बने हानी कारेक elements को एक बार में ही यूरीन के जरीये निकालने का काम करता है इसके साथ ही time to time भर पूर मातरा में पानी पीते रहने से पेशाब में जलन, यूरीन इंफेक्शन और दूसरी इसी तरह की problems खत्म हो जाती है Benefit No.8 इसकिन को healthy बनाता है खाली पेट पानी पीने से cells को oxygen मिलती है और वो active रहती है जिससे skin पर तासगी बनी रहती है Benefit No.9 शरीर के तापमान को control करता है खाली पेट पानी पीने से दिनकी शरुआत से ही आपके शरीर का तापमान control में रहता है जिससे छोटी छोटी बिमारियों से शरीर सेफ रहता है Benefit No.10 इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है पानी शरीर में unwanted elements को रहने नहीं देता है और शरीर के सभी अंगों को सेहत मत बनाया रखता है इससे शरीर की रोग पृति रोधक शमता यानी इम्यून सिस्टम बढ़ता है और मजबूत होता है जिससे हमें रोगों से लड़ने में काफी help मिलती है सो गाइस इतने सारे फाइदे हैं मौर्निंग में बासी मू पानी पीने के अब बात आती है कि मौर्निंग में आपको पानी कितना और कैसे पीना है मौर्निंग में आपको सुभा सोकर उठते ही खाली पेट चार से छे गिलास पानी पीना है यहांपर आपको दो चीजों का धियान रखना है एक तो ये कि पानी आपको खाली पेट पीना है दूसरे पानी पीने के बाद लगबग 45 मिनट या एक घंटे तक आपको कुछ और नहीं खाना है अगर आपको breakfast करना है तो आप पानी पीने के एक घंटे के बाद breakfast करिए अगर आप शुरू में ज्यादा पानी नहीं पी सकते तो आप एक गिलास से start कर सकते हैं धीरे धीरे आप एक गिलास से देर गिलास, दो गिलास, तीन गिलास इसी तरह से आपको 4-6 गिलास पानी रोजाना पीना है नहार मूँ पानी पीने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपको बीमारिया कम से कम होती है आज की सीडियो में आपने जाना कि नहार मूँ पानी पीने के क्या क्या बेनिफिट होते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए अपने फ्रेंज के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई क्रेश्चन है तो आपनी चीक कॉमेंट करके पूर सकते हैं